हलो गाइज वेलकॉम बैक तुम्हें चैनल कैसे है आप सब आई होप आप सब ठीक होंगे गाइज आज मैं आपको एक होरर कहानी सुनाओंगी जिसका नाम है डार्क नाइट तो लेट्स पी सुनिये ना जी घर में इतना सोना रखना ठीक होगा अड़े सुसमीता दो दिन बाद तुम्हेरे बेहन का शादी है तो सोना अभी कहां रखोगी उतना फिकर मत कर रब जी है ना उन पर भरोसा रखो सोना सही रहेगा सुनिये ना जी सब सोना घर पर छोड़ के आती तो अच्छा होता अरे तुम इतना फिकर जो कर रहे हो ना मुझे भी टेंशन हो रहा है ठीक है काम करना सुबा सुबा मुझे सोना दे देना मैं ओफिस जाने का टाइम तुमारा घर छोड़ कर आऊंगा ठीक है जी अब मुझे सुकून मिला अच्छा सुस्मिता अगर सोना में तुमारा घर छोड़ कर आऊंगा तो तुम शादी का दिन कहां से तेयार होगे यहां से न वहां से नहीं नहीं मैं हल्दी में ही चली जाऊंगे ठीक है ठीक है सोने का फिकर अब छोड़ो कल तो बात हो गया चल अब सोने जाते हैं चली जी मैं भी बहुत ठक गई हूँ अरे घर तो कितना बड़ा है इस घर में ही आज मैं चोड़ी करूंगा सुना है इस घर में किसी का शादी वने वाला है तो सुना वना जरूर मिलेगा चलो ढूनते है आस तो मजा ही आ जाएगा पहले मैं पेट पुजा कर लू फिर चोरी करूंगा अरे मुझे तो बहुत प्यास लग गया जाए किचिन में जाए पानी पी करांगा आस तो मजा ही आ गया अरे तुम कौन हो अरे ये कौन खा रहा है अरे ये तो चोरे चोर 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 चुप चुप कर एक दम अर पिच्छी क्या हो आपको आप तू भी मार अब मैं खुश हूँ असानी से सब चोरी कर लूँगा अरे अरजुन तुझे पता है मुझे एक बहुत भड़ा घर किराया में मिला वो भी ऑफिस से बहुत पास वाव तो फिर पार्टी तो बनता है अरे रुक यार पहले सेटल तो होने दे मुझे कल मैं शिफ्ट कर रहा हूँ ओके ब्रो बेस्ट अफ लग अरे वह घर तो बहुत खुबसूरत है एक काम करूँगा एक दिन पीती को यहाँ पर लेके आऊँगा और हम दोनों बहुत मस्ती करेंगे अरे घर तो एकदम टिप टॉप है मुझे अससफाई करने का कोई जरूरत ही नहीं है अरे एक काम करता हूँ अभी कुछ खाना ओडर करके खा के सो जाता हूँ कल सुबा आफिस भी है इतने दिन माद कौना मेरे घर में पर चोड़ तो नहीं अरे ये किसका वाज है कौन मुझे डरा रहा है भाई तो नहीं चोड़ है ना जिसने मुझे मारा था अरे मैं कोई चोड़ नहीं हूँ मुझे ये घर किराया में मिला है हाँ मैं कहा फस गया निकल जा मेरे घर से अभी मैं निकलता हूँ भागो अरे क्या हुआ तुझे दो दिन आफिस नहीं आया तब यह तो ठीक है मेरा हालत देखके क्या तुझे लग रहा है कि मैं ठीक हूँ अरे क्या हुआ नेया घर में कोई भूत देख लिया अरे तुझे कर से पता चला उस घर में भूत है हाँ भाई उस घर में सेच में भूत है मैं दो दिन रमन के घर रहा मेरा बदन बुखार से तरप रहा था अरे क्या बात कर रहा है भूत हुष हाँ भाई भूत मैंने वो घर छोड़ दिया हो सकता है क्या पता माँ भाई मैं कुछ दिन बाद होस्टेल में शिफ्ट हो जाऊंगा एक साथ रहना ही ठीक है कुछ दिन बाद उस घड में एक न्यूले मैरेट कपल टेनेंट वन के आया था अरे वाव विशाल कितना खुपसूरत घर है थैंक यू अरे मेरी प्यारी रूपा ये तो किराया का घर है मैं चाहता हूँ तुमे एक न्यू घर ऐसे ही खरित कर दू अरे हो जाएगा आप जो इतना महनत करते हैं थैंक यू रूपा तुम मुझे कितना समझते हो आई लाव यू रूपा अरे विशाल अंदर तो कितना टिप टॉप है मुझे और घर साफ करने का कोई जरूरत ही नहीं है एकदम टिप टॉप ये कैसे पॉसिबल है बोलो तो चलो छोड़ो तुम अज बिर्यानी बनाओ आज हम लोग बिर्यानी खाएंगे हाँ हाँ बनाती हूँ अरे मुझे कितनी प्यास लग रही है जाके ठंडा पानी पीलू किसका हिन्मत हुआ मेरे घर में आने का कौन है मुझे बहुत डल लग रहा है कौन है ये मेरा घर है निकलो मेरे घर से निकलो हाँ हाँ मैं अभी जाती हूँ अरे विशाल आपको पता है इस घर में भूत है चलिए चलिए हम लोग यहां से चले जाते है अरे तुम कुछ सपना देख लिया रूपा कोई भूत भूत नहीं होता चलो सोने चलते हैं मुझे चेंज भी करना है यह क्या इस घर में तो लाइट जल रहा है लगता है फिर से कोई आया है आज तो चोरी करूंगा पहला चोरी में मैं इतना माला माल हुआ दो साल चोरी करने का जरुआती नहीं पड़ा दो टो खून करके मैं आराम से हूँ मुझे जेल भी नहीं हुआ चलो अब चोरी करते हैं आज क्या लेने आया पहराई भू भू ये कौन है मैं आई हूँ जिसे तूने मारा था अब तू भी मार आज मुझे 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 मिला मुझे खून खून किसने इसको मारा में मारा ये चोर पांच साल पहले तोरी करने आया था इस घर में मुझे और मेरे हस्बन को इसने बे रहमी से मारा था आज मुझे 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 मिला मुझे तूम यहां आराम से रहो उसके बाद से विशाल और रूपा खुची-खुची उस घर में रहने लगे सो कैसा आपको ये हमारी कहानी कैसी लगी अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर देना बेल आइकन प्रेस कर देना ये कहानी आपको कैसी लगे हमें कमेंट में बताना और गाइज ये कहाने अपनी फ्रेंड्स और फैमिली तक भी शेयर करना मत भूलना थैंक यू